आज मैं बनाने जा रही हूँ कटहल की सूखी सब्जी। तो कटहल की सूखी सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक कढ़ाई में तेल ले लेना है। तेल हमें अच्छा खासा ले लेना है और इसे हमें धुआंधार गर्म कर लेना है। इसके बाद हमें इसमें सारे कटहल के पीसेस डाल देने हैं एक एक करके, जैसे कि आप देख सकते हैं। इन सारे कटहल के पीसेस को हमें गोल्डन ब्राउन यानी कि सुनहरा होने तक भून लेना है अच्छी तरीके से। हिलाते हुए हमें मिक्स करते हुए हर तरीके से इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब इस कटहल में हम थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि ये अच्छे से गल जाएं। हमें इन कटहल को 70 टू 80% कुक कर लेना है ताकि ये सब्जी पकाते वक्त हमें ज़्यादा देर तक पकानी ना पड़े। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कटहल है ना गोल्डन ब्राउन हो चुका है, सुनहरा कलर का। तो अब हमें इसे एक प्लेट में निकाल लेना है। ध्यान रखिएगा इसका सारा तेल हमें निकाल देना है। यहाँ पर हमें उसी तेल में जीरा डाल देना है, थोड़ी सी हींग डाल देनी है और लंबे कटे हुए यहाँ पे एक बड़ा प्याज मैंने यूज़ किया है, स्लाइस किए हुए प्याज डाल देने हैं। इन प्याज को हमें अच्छी तरह से हिलाते हुए मिक्स करके धीमी आंच पे भून लेना है गोल्डन ब्राउन यानी कि सुनहरा होने तक। अब हम यहाँ पे सारे सूखे मसाले डालेंगे, जैसे कि धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, सब्जी मसाला पाउडर, थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार, और इन सभी सूखे मसालों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इन सूखे मसालों को भी हमें एक से दो मिनट तक धीमी आंच पे भून लेना है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो की प्यूरी। ये टमाटो की प्यूरी बनाने के लिए मैंने थोड़ी सी हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन को टमाटर के साथ मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। प्याज और मसालों के साथ हमें इस टमाटो प्यूरी को भी लगातार हिलाते हुए थोड़ी देर पका लेना है ताकि सारे मसाले, प्याज और टमाटो प्यूरी अच्छे से मिक्स हो जाएं। इसके बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा गरम मसाला, इसे भी हमें डालकर मिक्स कर लेना है। ये सारा प्रोसेस हमें स्लो फ्लेम पर ही करना है। इसके बाद हमें इसे ढक्कन लगाकर थोड़ी देर के लिए पका लेना है ताकि तेल छूट जाए मसाले से। यहाँ आप देख सकते हैं कि मसाले ने तेल छोड़ दिया है। इन सभी मसालों को फिर से हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे हमारे जो फ्राई किए हुए कटहल हैं, उन सभी को इसे मिला देना है, अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिलाने के बाद हमें इसे ढक्कन लगाकर पाँच से दस मिनट के लिए पका लेना है। पाँच से दस मिनट बाद आप देखेंगे तो हमारी जो कटहल की सब्जी है वो पककर तैयार हो चुकी है। इसे आप एक बार फिर से अच्छे से मिला लीजिएगा। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से हरे धनिए की पत्ती।
यहाँ पर हमारी कटहल की सूखी सब्जी बनकर तैयार है। ये खाना में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। यकीन मानिए, आप एक बार इस तरीके से बना के देखेंगे तो बार बार इसी तरीके से बनाएंगे और बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को कटहल की सब्जी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। आपने कटहल तो बहुत तरीके की खाई होगी, बट कटहल के अंदर तक फ्लेवर नहीं जाता। बट अगर आप इस तरीके से बना के एक बार ट्राई करेंगे तो कटहल के अंदर तक फ्लेवर जाएगा और ये कटहल की सब्जी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होती है। एक बार आप इस तरीके से कटहल की रेसिपी बनाइएगा। कटहल की सब्ज़ी बना के मुझे कमेंट करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। मैं छाया मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी के व्लॉग में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.